हेलो दोस्तों, एक्चुअली मैं यहाँ पर ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि कुछ मैंने नोटिस किया है। uh, मैं तीन बार वैक्सीनेशन, ये जो भी वीडियो बना रहा हूँ मैं ये सिर्फ वैक्सीनेशंस के लिए है। कुछ मेरे भाई लोग हैं जो शायद पढ़ना लिखना नहीं जानते और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो उनको समझ नहीं लगती है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा उसके ऊपर बात करूँगा कि मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ। मैं तीन बार वैक्सीनेशन सेंटर में गया हूँ, दो बार अपनी बीवी के साथ और एक बार मैं खुद गया हूँ। मेरी सेकंड डोज जो है थर्टी फर्स्ट कल सुबह है। तो पिछले एक दो दिनों से मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोग वीडियो बना रहे हैं जिसमें वो बता रहे हैं कि फॉरेनर्स जो हैं एस ओ पी को नहीं फॉलो कर रहे हैं, वो इकट्ठा हो जाते हैं और you know आप जानते हो कि थोड़ा सा भी हम गलत कर रहे हैं तो आप गलत करेंगे तो उसमें तो लोग जो है ज़्यादा बातें करने लगते हैं। बहुत सारी वीडियोस हैं देखी, तो उसको देख के मैंने ये वीडियो बनाना आ, सही समझा और मैंने देख मैंने एड्रेस किया कि प्रॉब्लम्स है क्या। बेसिकली प्रॉब्लम जो है वो ये है कि हम आप में से कुछ लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं है। पहली बात जो आपने करनी है वहाँ जाते ही सबसे पहली बात है कि आप अपने साथ पेन लेके जाएं, ठीक है। क्योंकि पेन इसलिए कि वहाँ पे आपको एक फॉर्म दिया जाता है, दो फॉर्म दिए जाते हैं, ठीक है। उसके आगे वाले हिस्से पे इंग्लिश पे होता है, पीछे वाले पे मलय में होता है। तो ऐसे ही दो दोनों फॉर्म एक ही हैं, लेकिन दो बार भरने पड़ते हैं, ठीक है। आपको जैसे भी भरे, इंग्लिश में भरे, मलय में भरें, वो एक ही बात है, ठीक है। एक फॉर्म जो होता है वो आपकी एक डोज अभी दी है वो रख लेंगे, दूसरी डोज जो आपकी सेकंड डोज होगी तब के लिए आपको वो पेपर चाहिए होगा, लेकिन उसके ऊपर वो स्टैम्प करके देते हैं, ठीक है। उस फॉर्म पे आपने क्या लिखना है मेरे पास है नहीं है अभी तो, लेकिन मैं बताता हूँ, कुछ ज़्यादा नहीं लिखना है, डरने की ज़रूरत नहीं है। उसमें आपका नाम है, आपका पासपोर्ट है और जिस दिन आपकी वैक्सीनेशन हो रही है वो लिखा होता है और कौन सी वैक्सीन वैक्सीनेशन जो आपको लग, वैक्सीन लगेगी आपको वो उसका नाम होता है। कभी कभी आपको सिनोवैक्स लग रही है, कभी कभी फाइज़र लग रही है, वो आप वहाँ से पूछ सकते हो, ठीक है। जैसे आप काउंटर में जाते हो तो वो भी बता देते हैं, आपने अगर नहीं उसमें भरा तो वो खुद लिख लेते हैं, ठीक है। ये तो एक बात होगी, पेन अपने साथ ज़रूर लेके जाएं। दूसरी बात जो मैंने देखी है वहाँ पे जाके, कि जैसे ही आप अंदर जाते हो पहले आपको रेला की टीम मिलेगी, ठीक है। वो उन्हीं लोगों को अंदर जाने देते हैं कि जो लोग My sejethra रिफ़्रेश करते हैं और जो आपकी जो ऐप्स आपने डाउनलोड कर रखी है जहाँ पे आपकी अपॉइंटमेंट है, ठीक है, आपको समझ आता है। आप कहीं भी जाते हो तो आपको वो My sejethra से स्कैन करना ही पड़ता है, ठीक है। कई जगहों पे आप जस्ट स्कैन करते हैं और चले जाते हैं, लेकिन आप वैक्सीनेशन सेंटर में आप जा रहे हो तो आपको जो है आपकी जो माई सजत्रा जो है वो अप टू डेट होनी चाहिए, क्योंकि जब आप वैक्सीनेशन कर लेते हो तो आपकी जो जो क्यू आर कोड जो होता है वो उस टाइम उस डेट को मैच करना चाहिए, ठीक है। यहीं पे आपकी थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है जो मैंने खुद देखी है वहाँ पे। मैं पिछली बार गया अपनी बीवी के साथ, तो मैंने देखा कि एक्चुअली मैंने आ, उनको बोलते हैं कि आप रिफ़्रेश करो, तो वो जाते थे प्रोफाइल में रिफ़्रेश करते थे, रिफ़्रेश करता था लेकिन डेट नहीं चेंज होती थी और ना ही आ, जो टाइम है वो चेंज होता था। तो जैसे वो देखता था बोलता था नहीं हुआ है तो उसको रिफ़्रेश करो। तो शुरू शुरू में लोग कम जाते थे तो शायद वो आपकी हेल्प कर देते थे, लेकिन इन दिनों ऐसा नहीं हो रहा है। बहुत सारा क्राउड है, वो हर एक की मदद नहीं कर सकते हैं और साथ में वो भी इंसान हैं और सुबह से शाम तक वो इतने लोगों को देखते हैं, कभी कभी गुस्सा आ जाता है, ठीक है। तो मैं उनको ब्लेम नहीं करूँगा, लेकिन जब उनको वो आजकल वो वो एक छोटा वो एक माइक सा होता है उसमें बोलते रहते हैं कि आप ये करो वो करो वो, तो जिनको तो आता है, जिनको समझ लगता है वो तो करके चले जाते हैं, और जिनको बेचारों को नहीं लगता है, मैंने ऐसे भी देखे हैं लोग जिन बेचारों को तो ऐप्स का इस्तेमाल करना ही नहीं आता है। मैंने दो चार लोगों की मदद की, लेकिन उसमें मुझे खुद डर लग रहा था क्योंकि ये कोविड का कोविड का ज़माना है, तो आप किसी के साथ जुड़ नहीं सकते, ठीक है। तो आ, जैसे मैं एक की मदद करने लगा तो दो चार और आ गए, तो मैं मतलब you know मैं मदद करना चाह रहा था लेकिन अंदर से डर भी था, ठीक है। मेरी वाइफ मुझे बोल दी कि ऐसा मत करो, ठीक है, और क्योंकि आप समझ सकते हो कि ये आ, मैं आप लोगों को जानता नहीं हूँ, तो आप अचानक मेरे ऊपर आके आगे आगे हो, और मैं वहाँ पे एक ही दिन था, कुछ पलों के लिए था, तो लेकिन आपकी प्रॉब्लम तो लंबी है, इसीलिए मैं आपको कुछ थोड़ा सा टिप्स दे रहा हूँ, ठीक है। अभी आप देखेंगे कैसे माई सजत्रा एप्लीकेशन को आपने इस्तेमाल करना है। अभी आप देखेंगे प्लीज़, मैं आपको आपकी स्क्रीन पे बताने जा रहा हूँ, अभी देखिए आप। ओके दोस्तों, मैं आपको ना ये माई सजत्रा ऐप्स है उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है, जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आपने जहाँ पे भी अपने फ़ोन पे माई सजत्रा ऐप डाउनलोड कर रखी है, आपने उसके ऊपर टैप करना है, प्रेस करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे तो आपकी स्क्रीन जो है ऐसे आपके फ़ोन पे खुलेगी ऐसे, तो इस तरह से कुछ आएगा आपके, ठीक है। ऊपर आप देखेंगे एक ऑप्शन है क्लोज का, C L O S E close, और आपने क्लोज पे टैप करना है। जब उंगली से आपने उसको जैसे प्रेस करते हैं ना, उसे टैप कर देना आपने, ठीक है। फिर उसके बाद आपको इस तरह की स्क्रीन नज़र आएगी, दिख रहा है आपको, ठीक है। तो आपने देखा यहाँ पे है कोविड नाइन्टीन स्टेटस, दिख रहा है आप सब लोगों को? हाँ, आपने उस पर फिर अपनी फिंगर से टैप करना है ऐसे, जैसे ही आप टैप करेंगे आपको फिर स्क्रीन में इस तरह से कुछ नज़र आएगा, ठीक है। तो आपने प्रेस करना, टैप करना है वापस स्टार्ट के ऊपर। फिर आपको इस तरह की स्क्रीन फिर से नज़र आएगी। ये इसमें कुछ सवाल पूछ रहे हैं आपसे, ठीक है। पहले सवाल में ये पूछ रहे हैं कि आपको कुछ कुछ प्रॉब्लम्स हैं, जैसे बुखार है या कोई किसी की ज़ुकाम, बॉडी दर्द है, सिर दर्द है, या गले में कुछ खराश है, या कुछ और तरह की कोई कॉम्प्लिकेशन है आपको, और तरह की कोई तकलीफ है आपको, तो आपको यस करना है। अगर यस करेंगे फिर आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, अगर नहीं है तो ना करें आप, ठीक है। मुझे लगता है आप लोगों का तकरीबन ना ना ही होगा, तो मैं थोड़ा सा शॉर्ट करते हुए सब पे नो नो कर दें आप, ठीक है। ऐसे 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 देखें, सब जगह पे हमने टिक कर दिया नो नो। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि ये एक बटन है सबमिट का, सबमिट है S U B M I T, ऐसे कुछ लिखा हुआ आएगा आपको, तो आपने उसके ऊपर प्रेस कर देना है, टैप कर देना है, ठीक है। फिर कुछ लिखा हुआ आएगा नोट, जिसमें वो ये पूछ रहे हैं कि आपने जो भी डिटेल्स दी हैं वो सही हैं, तो यकीनन आपने सही दी होगी, तो आप उस पर ओके कर दें। फिर थोड़ी देर वेट करें, फिर आपको फिर से एक कुछ मैसेज आता है, वो आपको शुक्रिया कर रहे हैं रेस्पॉन्स करने के लिए, जो कुछ आपने जो एप्लीकेशन में आपने जो कुछ बताया उसके लिए आपका बहुत धन्यवाद कर रहे हैं, thank you कर रहे हैं, ठीक है। फिर आपने ओके कर देना है। फिर उसके बाद आप फिर वापस इस स्क्रीन में आ जाते हैं। तो फिर आप देखेंगे नीचे एक ऑप्शन है प्रोफाइल का, जैसे मेरी फिंगर देखेंगे आप नीचे के हिस्से में profile, P R O F I L E profile, आपने उसके ऊपर फिर से टैप करना है या उनसे फिंगर से ऐसे प्रेस कर देना है ऐसे। थोड़ी देर वेट करें, आपको फिर इस तरह की स्क्रीन नजर आएगी जिसमें आपका नाम लिखा होगा, आपका पासपोर्ट या कोई आईडी जो भी है वो लिखी हुई आएगी, आपका फ़ोन नंबर होगा। फिर नजर आएगा आपको रिफ्रेश। वो क्या चाहते हैं, जैसे आप अंदर जा रहे हो वो आप वो करंट टाइम चाहते हैं और करंट डेट चाहते हैं। अगर आप रिफ्रेश नहीं करते हो, अगर आपने रिफ्रेश जैसे एक महीना पहले नहीं किया होगा तो वो डेट एक महीने बाद की दिखाएं, पहले की दिखाएंगे, तो आपने रिफ्रेश करना है, ठीक है। रिफ्रेश करने के बाद आपने देखना है कि जो पीछे डेट है वो उसी दिन की है जिस दिन आप वहां पे हो। जैसे आज थर्टी जुलाई है तो यहाँ पे थर्टी जुलाई लिखा हुआ आएगा। अभी टाइम अगर आप देखेंगे तो छः बजकर पचास मिनट हुए हैं, तो यहाँ पे भी छः बजकर पचास मिनट हुए हैं। अगर ऐसा आता है तो इसका मतलब है कि आपका जो प्रोफाइल है वो अपडेट हो गया है, ठीक है। फिर उसके बाद आप जब आ, अंदर जाने के लिए स्कैन करते हैं तो आपकी डिटेल्स जो है वो प्रॉपरली स्कैन होती हैं। इसका यही एक कारण है, रीज़न है, ठीक है।
क्योंकि मैं जब तीन बार वहाँ पर गया तो मैंने देखा बहुत सारे लोग जब उनको अंदर नहीं जाने दिया गया, वो वो क्या कर रहे थे, वो रिफ़्रेश तो कर रहे थे लेकिन उनसे रिफ़्रेश नहीं हो रहा था। उसकी वजह ये थी कि उन्होंने, हमने पहले वो एक स्टेप किया ना कोविड नाइन्टीन स्टेटस, जिसमें हमने उनके सवाल जवाबों सवाल के जवाब दिए, वो लोग नहीं कर रहे थे, आप लोग नहीं कर रहे थे, ठीक है, उसकी वजह से ऐसा हो रहा था, ठीक है। ये तो आपका हो गया एक एक कैसे इसको अपडेट करते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी मेरे भाई हैं जिनको पता ही नहीं है कि उनकी डेट आ गई है, उनका अपॉइंटमेंट आ गई है कि नहीं है। तो ठीक है, अगर आप फिर से अगर आप पहली स्क्रीन में आ रहे हैं, जैसे उसमें लिखा हुआ है कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन, आप उसके ऊपर प्रेस करेंगे तो आपको थोड़ी देर वेट करेंगे, फिर उसके बाद आपको नज़र आएगा वैक्सीन फॉर आपका नाम होगा, जो भी नाम आपका होगा वो नाम होगा, आपने उसके ऊपर प्रेस कर, ठीक है, तो आपको लिखा आएगा आपका नाम, आपका जो आईडी जो भी होगी, उसके बाद रजिस्टर हुआ है, और उसके बाद जो भी डिटेल आएगी। अगर आपकी अपॉइंटमेंट होगी तो उसमें लिखा आएगा डेट, टाइम, कहाँ पे है और कौन सा बूथ है, वहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स नज़र आएंगी आपको, ठीक है। तो होपफुली कि आपको My sejethra के बारे में कैसे इस्तेमाल करना है आपको पता चल गया होगा। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैंने वहाँ पे खुद एक्सपीरियंस किया है कि आप लोगों को तकलीफ़ हो रही थी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को इससे कुछ मदद मिलेगी, ठीक है। आप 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 प्लीज़ अगर आपको कुछ चीज़ समझ नहीं लग रही है तो आप आप जो है नीचे कमेंट में डाल के मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो आप मेरी वीडियो को फिर से दो तीन बार देखें, आपको समझ में लग जाएगी। अगर आपको नहीं भी लग रही है, आपके यकीनन आपके आसपास कोई ना कोई होगा। ये सब चीज़ें आप कर लें, इससे आपका टाइम बचेगा, आपको वहाँ पे हरासमेंट नहीं होनी पड़ेगी और आप कंफ्यूज भी नहीं होंगे वहाँ पे, ठीक है। मैंने देखा है इस चीज़ को, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाना शुरू किया, ठीक है sir, thank you. Okay okay दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि जो अभी मैंने एक्सप्लेन किया है आपको पूरी तरह से समझ में लगा होगा, ठीक है। मैं फिर आपको जो रिफ़्रेश करता हूँ, आपने पेन ज़रूर ले जाना है। पेन इसलिए ले जाना है कि वहाँ पे लोग देते नहीं, अगर देंगे भी तो उनका मिजाज अच्छा नहीं होगा, क्योंकि आजकल लोग डरते हैं। आप पेन को इस्तेमाल करोगे और वही सेम पेन वो खुद इस्तेमाल करेंगे, वो पसंद नहीं करते, ठीक है। अपना पेन लेके जाएं और My sejethra को सीख लें, थोड़ी देर थोड़ी देर प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको आसानी होगी, ठीक है दोस्तों। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को ख़त्म करता हूँ यहीं पे। Good bye.